अगर दोस्तों आप मार्केट में नए नए आए हैं, options trading सीखना चाहते हैं, तो एक बहुत ही पुरानी और बहुत ही फेमस स्ट्रेटजी है जिसको हर कोई बहुत आसानी से यूज़ कर सकता है, अप्लाई कर सकता है। यानी बाजार मान लेते हैं nifty चल रहा है पंद्रह हज़ार पर, तो आप पंद्रह हज़ार की ही कॉल और पंद्रह हज़ार की ही पुट लेकर के बैठ जाते हैं। अब बाजार चाहे ऊपर जाए चाहे बाजार नीचे जाए, आपका पैसा बन जाता है। लेकिन इस स्ट्रेटजी की कुछ खास बातें हैं तो कुछ खामियां भी है, और ये जो खामी है कुछ इस तरीके की है कि बाजार ऊपर जाए तो पैसा बन जाएगा, नीचे जाए तो पैसा बन जाएगा, अगर बाजार बीच में रुक गया तो आपको नुकसान होगा और नुकसान मैक्सिमाइज भी आ सकता है। लेकिन इस नुकसान को अगर हम कम करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं, एक कस्टमाइजेशन आपके साथ शेयर कर रहा हूं। जो भी लोग इस तरीके की स्ट्रेटजी बनाते हैं नए नए, अगर आप ऑप्शंस मार्केट में trading करने की सोच रहे हैं तो यह कस्टमाइजेशन आपके बहुत काम आने है। आपके profit मिलने के जो चांसेस है वो डबल हो जाएंगे, दो गुना हो जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं और जानते हैं ऐसी कौन सी स्ट्रेटजी है जिसको अप्लाई करने के बाद बाजार कहीं भी जाए, ऊपर जाए चाहे नीचे जाए, आपका पैसा बन जाएगा, बस बीच में बाजार नहीं रुकना चाहिए। तो चलिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और समझते हैं। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Trading Chanakya के यूट्यूब चैनल के अंदर। मेरा नाम है anmol mittal. शुरुआत करते हैं समझने की। मैंने फिलहाल एक nifty फिफ्टी का चार्ट लिया है, थोड़ा सा मैं समझा देता हूँ ये होता क्या है ऑप्शंस के अंदर कॉल और पुट, जो लोग नहीं जानते। देखिए कॉल का क्या मतलब होता है कि अगर आप मार्केट में तेजी करना चाहते हैं तो आप कॉल को बाय करिए, और अगर आप मार्केट में मंदी करना चाहते हैं तो पुट को आपको बाय करना होता है। दो सेगमेंट है, एक है कॉल जिसको हम सी ई बी कहते हैं और एक है पुट जिसको हम पी ई बी कहते हैं, राइट। अब कॉल और पुट कब इस्तेमाल होते हैं? अगर आपको लगता है बाजार में तेजी आ सकती है तो आप कॉल को क्या करेंगे, बाय कर लेंगे। आपको लगता है बाजार में मंदी आ सकती है तो आप पुट को बाय कर लेंगे। दोनों तरफ आपको बाय करना होता है। देखिए मैं शॉर्टिंग के बारे में नहीं बताऊंगा आज, राइटिंग के बारे में नहीं बताऊंगा, क्योंकि बताऊंगा जो नए लोग हैं वो कंफ्यूज हो जाएंगे। फिलहाल आपको सिर्फ यह समझना है, आपको लगता है बाजार ऊपर जा सकता है तो कॉल खरीदेंगे तो मुनाफा आएगा, पुट खरीदेंगे अगर मार्केट नीचे जा सकता है तो पुट खरीदेंगे तो फायदा आपको आएगा। अब देखिए nifty चल रहा है अप्रोक्स, अगर आप देख रहे हैं यहाँ चल रहा है ये पंद्रह हजार सात सौ के ऊपर, पंद्रह हजार सात सौ के अप्रोक्स चल रहा है एग्जैक्ट। अब ये जो पंद्रह हजार सात सौ का लेवल है, अगर मैं इसकी कॉल भी बाय कर लूं और मैं इसकी पुट भी बाय कर लूं तो बाजार कहीं भी जाए आपको मुनाफा बन जाएगा। ऊपर जाए तो भी बन जाएगा, नीचे जाए तो भी बन जाएगा, क्योंकि दोनों चीजें आपने खरीद ली। लेकिन इसमें नुकसान कहाँ होगा? नुकसान दोस्तों तब होगा कि जब भी हम ऑप्शन के अंदर बाइंग करते हैं तो इसका एक प्रीमियम होता है। मान लेते हैं कि कॉल थी दस हजार रुपये की और पुट थी वो भी दस हजार की थी फॉर एग्जाम्पल, तो बीस हजार रुपये आपको प्रीमियम देना पड़ेगा।
अब बीस हज़ार पे प्रीमियम देने के बाद अगर मार्केट की मूवमेंट इतनी आ जाए कि वो तीस हज़ार चालीस हज़ार का प्रॉफिट आपको दे रही है तो तो ठीक है, लेकिन अगर उतनी मूवमेंट मार्केट में नहीं आती तो ये आपको लॉस देना शुरू कर देंगे। थोड़ा और अच्छे से समझाता हूँ मैं आपको, आपको समझ में आएगा। मैं पैनल में लेके चलता हूँ और अच्छे से आपको क्लैरिटी आएगी। तो यहाँ पर सेंसिबुल में आते हैं, ये देखिए सेंसिबुल का ये होम पेज है। ये ऑप्शन स्ट्रेटजी बनाने के लिए मैं इसका यूज़ करता हूँ अमूमन। और अगर आप सेंसिबुल का सब्सक्रिप्शन चाहते हैं तो ऑफर चल रहा है, आप उस लिंक पे जाएंगे, उस ऑफर को सेलेक्ट करके आप सेंसिबुल को ले सकते हैं। तो यहाँ देखिए स्ट्रेटजी बिल्डर पे मैं जा रहा हूँ और यहाँ पर हम एक स्ट्रेटजी बनाते हैं। देखिए जिस स्ट्रेटजी की हम बात कर रहे हैं इसका ऑफिशियल नेम है long straddle, ऑफिशियल नेम ये है। अब यहाँ पर हम स्ट्रेटजी बनाते हैं। देखिए nifty चल रहा है पंद्रह हज़ार सात सौ पे, बिल्ड न्यू कस्टम स्ट्रेटजी बना रहे हैं। तो ये देखिए यहाँ पर है कॉल और यहाँ पर है पुट, दोनों को क्या करेंगे हम पंद्रह हज़ार सात सौ पर ही बाय कर लेंगे, उसी स्ट्राइक पर बाय कर लेंगे दोनों को। तो यहाँ पर दोस्तों हमारी क्या बन गई, एक स्ट्रेटजी बन गई। स्ट्रेटजी आप देखिए, ये स्ट्रेटजी आपको यहाँ दिखाई दे रही है। अब इस स्ट्रेटजी के अंदर देखिए जो मैक्सिमम लॉस है वो है पंद्रह हज़ार का, लेकिन आपको प्रॉफिट तब आएगा एक्सपायरी पर, या तो मार्केट पंद्रह हज़ार चार सौ, ये देखिए यहां पर लिखा है पंद्रह हज़ार चार सौ से मार्केट नीचे चली जाए, नीचे चली जाए, समझ रहे हैं। ये देखिए पंद्रह हज़ार चार सौ से मार्केट या तो नीचे चली जाए तो आपको मुनाफा आना स्टार्ट हो जाएगा, या फिर मार्केट सोलह हज़ार से ऊपर चली जाए, ये देखिए यहाँ सोलह हज़ार लिखा है, यानी मुनाफा तो दोनों तरफ आएगा, लेकिन गैप अगर आप देखेंगे तो गैप बहुत बड़े हैं, दो दो परसेंट के गैप है। यहाँ देखिए लिखा है ये है वन पॉइंट नाइन परसेंट, यानी इतनी मूवमेंट चाहिए, लगभग दो प्रतिशत के आसपास की मूवमेंट चाहिए बाजार को, तब जाके आपको यहाँ पर मुनाफा आना स्टार्ट होगा, एक्सपायरी पे मुनाफा आएगा। बात समझ रहे हैं आप? आपको एक्सपायरी पे मुनाफा तब आएगा जब इससे ऊपर जाएगी। और अगर दो परसेंट की बात करें, दो परसेंट पे तो नो प्रॉफिट नो लॉस पे निकलेंगे। अब इससे ऊपर जितना जाएगा तब आपको मुनाफा होगा। तो nifty फिफ्टी के अंदर अगर हम एक्सपायरी की बात करें, चार दिन बचे हैं, चार दिन में दो परसेंट से ज़्यादा यानी तीन परसेंट को भी अगर हम देखें मुनाफे के लिए तो तीन परसेंट क्या मूवमेंट आ सकती है। ये हर बार नहीं होता, ये बहुत कम होता है। तो ये बहुत कम होता है तो हम कैसे मुनाफा कमाएंगे? हमें तो एक स्ट्रेटजी बनानी है कि बाजार ऊपर जाए नीचे जाए मुनाफा बन जाए, लेकिन इतनी बड़ी मूवमेंट तो हम एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि आ जाएगी। तो इसका कोई सॉल्यूशन हो सकता है? तो इसका सॉल्यूशन दोस्तों आपको देने वाले हैं, और यहाँ पर जो प्रॉफिट की प्रोबेबिलिटी आपकी काफ़ी हद तक यहाँ पर बढ़ जाएगी। चलिए अब अगर आप यहाँ देखेंगे जो profit की प्रोबेबिलिटी है वो 43% है, यानी 43% चांसेस है कि आपको profit आएगा, अदरवाइज चांसेस इतने नहीं है कि आपको profit आएगा। अब इस चांसेस को बढ़ाते हैं। अब ये कैसे करेंगे जरा इसको समझते हैं। देखिए हम स्ट्रेटजी बिल्डर में जाएंगे। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, हम बाय के साथ कुछ शॉर्ट करने वाले हैं। अब इस शॉर्टिंग का क्या लॉजिक होता है अगर आपको पता है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं पता है तो फिलहाल सिर्फ आपको ऐसे ही समझना है, क्योंकि अगर मैं राइटिंग के बारे में फर्स्ट टाइम आप आए मैं समझाने लगूंगा तो आपको कंफ्यूजिंग हो जाएगा। हम क्या करेंगे, 200 स्ट्राइक प्राइस ऊपर, 200 पॉइंट्स ऊपर, अब हमें शॉर्टिंग भी करनी है साथ में। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसके लॉट साइज बढ़ा देंगे। भाई तीन हम कॉल बाय करेंगे, तीन हम पुट बाय करेंगे। उसके बाद 200 पॉइंट्स ऊपर दो हम शॉर्ट कर देंगे पुट को, और यहाँ पर देखिए 200 पॉइंट्स यानी 15,900 की तरफ, अब हम यहाँ भी 200 दो लॉट हम शॉर्ट कर देंगे। अब ये काम करने के बाद आप देखिए तब्दीली क्या आती है। यहाँ पर देखिए जो 2-2% का गैप था अब वो रिड्यूस होकर के आपका 2% का गैप 1.34% रह गया है अप्रोक्स, यानी सिक्सटी, थर्टी, फोर्टी परसेंट तक ही रिड्यूस हो गया है। यहाँ भी देखिए ये भी 1.3% का ब्रेक इवन रह गया है। अब आपको 2% की मूवमेंट नहीं चाहिए। अगर आप 1.3% ऊपर निकल गए या नीचे निकल गए तब भी आपको profit आना स्टार्ट हो जाएगा। अगर 2% ऊपर एक्सपायरी हो जाती है, 2% नीचे एक्सपायरी हो जाती है, आप मुनाफे में निकल जाएंगे। जो आपका ब्रेक इवन पॉइंट है वो 100 100 पॉइंट्स रिड्यूस हो गया, कम हो गया। समझ रहे हैं आप? अब यहाँ पर देखिए आपका जो मैक्सिमम लॉस है अब वो 30,000 हो गया। अब आप कहेंगे भाई 30,000 आपका मैक्सिमम लॉस हो गया, पुराने वाले में तो 15,000 था। दोस्तों इस स्ट्रेटजी को बनाने के लिए हमें लॉट साइज को थोड़ा सा बढ़ाना पड़ता है, इस वजह से मैक्सिमम लॉस बढ़ गया, लेकिन कोई फर्क नहीं पड़ता है। रीजन मैं बताता हूँ, क्योंकि आपका जो यहाँ profit था वो profit भी बढ़ गया है। जो आपको 2% में profit वो वाली स्ट्रेटजी देती वो इससे ज़्यादा आपको profit देगी। तो ये उतना ही रेलेवेंट है जितना वो रेलेवेंट थी, और बल्कि ज़्यादा रेलेवेंट है क्योंकि यहाँ पर आपके जो, अ, रिड्यू, जो ब्रेक इवन पॉइंट है वो रिड्यूस हो गया है। यहाँ पर profit मिलने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो गए हैं। अगर मैं प्रोबेबिलिटी की बात करूं, यहाँ पर अगर आप प्रोबेबिलिटी देखेंगे तो 57% हो गई है। पुरानी वाली स्ट्रेटेजी में 43% थी, 42, 43%, ये 53%। कितनी ज़बरदस्त यहाँ पर, अ, जो है प्रोबेबिलिटी आ गई है आपके profit की। और यहाँ पर आप देखिए ये स्ट्रेटेजी काफ़ी हद तक फाइन हो गई है। अगर हम इसको और फाइन करना चाहें तो कैसे कर सकते हैं, चलिए वो बात कर लेते हैं।
अब इसको दोस्तों थोड़ा और फाइन करते हैं, स्ट्रेटजी बिल्डर में जाते हैं। अब हम यहाँ क्या करेंगे, हम पाँच लॉट बाय करेंगे पुट के और पाँच लॉट ही कॉल के बाय करेंगे। और यहाँ भी जो शॉर्टिंग वाले लॉट्स हैं इसको बढ़ा देंगे, यानी चार लॉट हमने पुट के 200 स्ट्राइक प्राइस ऊपर हमने शॉर्ट कर दिए। अब यहाँ देखिए 15,900 में 200 के गैप में फिर हमने चार कर दिए। अब देखिए क्या तब्दीली आई है। अब यहाँ पर अगर आप ब्रेक इवन पॉइंट देखेंगे ये और कम हो गया। अब देखिए मार्केट की मूवमेंट अप्रॉक्स वन परसेंट आती है, अप्रॉक्स वन परसेंट के आसपास, थोड़ी सी ज़्यादा है वन परसेंट से। वन परसेंट मार्केट या तो नीचे चली जाए या वन परसेंट मार्केट ऊपर चली जाए, आपको प्रॉफिट आ जाएगा। अगर डेढ़ डेढ़ परसेंट पर भी मार्केट एक्सपायरी दे देती है तब भी आप प्रॉफिट में आ जाएंगे। इतनी ज़बरदस्त स्ट्रेटेजी फाइन हो गई है। अगर प्रोबेबिलिटी की बात करेंगे, प्रॉफिट की प्रोबेबिलिटी 62% तक चली गई है। अब यहाँ मैक्सिमम लॉस भी बढ़ गया है 46,000। लेकिन ये 46,000 दोस्तों पता है कहाँ आएगा? जब मार्केट एग्जैक्ट 15,700 पर ही एक्सपायर करेगी। तो इतना वेट मत करिए। जब भी आप इस स्ट्रेटजी को बनाते हैं तो कुछ बातों का आपको ध्यान रखना पड़ेगा, उन बातों को मैं बता देता हूँ। देखिए जब भी आप ये स्ट्रेटजी बनाते हैं सबसे पहले अपना स्टॉप लॉस डिसाइड करें, अपना टारगेट डिसाइड करें। देखिए ये आपको 46,000 का जो लॉस है वो एकदम नहीं आता है, वो धीरे धीरे आएगा, यानी इसमें धीरे धीरे टाइम डिके होगा। तो पहले पाँच सौ रुपये टाइम डिके होगा, फिर हज़ार, फिर पंद्रह सौ, फिर दो हज़ार, और ये भी तब डिके होगा जब मार्केट वहीं का वहीं रुका रहता है। भाई पंद्रह हज़ार सात सौ में मार्केट रुका रह गया, तब जाके वो टाइम डिके का इंपैक्ट आएगा। मार्केट अगर मूवमेंट कर रहा है तो आपको बहुत जल्दी प्रॉफिट भी दिखने स्टार्ट हो जाते हैं। तो पहली बात तो ये है। दूसरी दोस्तों इसके अंदर चीज़ ये है कि ये स्ट्रेटजी कब आप प्ले करेंगे। क्या हम कभी भी इस स्ट्रेटजी को प्ले कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं। ये स्ट्रेटजी प्ले करने के लिए आपको मार्केट के अंदर मूवमेंट चाहिए। अगर आप टेक्निकल एनालिसिस के अंदर काफ़ी समझ रखते हैं तो टेक्निकल एनालिसिस में बहुत सारे ऐसे टूल है, जैसे कि एक इंडिकेटर है एडीएक्स। अगर एडीएक्स इंडिकेटर 25 25 की जो रेंज होती है उसकी, अगर उसको क्रॉस करके ऊपर जा रहा होता है तो एक प्रोबेबिलिटी रहती है कि मार्केट के अंदर एक मूवमेंट आने वाली है। तो अगर ऐसी कोई मूवमेंट आ रही है तो टेक्निकल एनालिसिस का यूज करके आप इस स्ट्रेटजी यूज कर सकते हैं। बाकी ये स्ट्रेटजी फंडामेंटली यूज तब की जाती है जब कोई इवेंट आने के चांसेस हो, जैसे कि आरबीआई की कोई पॉलिसी आने वाली है, आ, कोई फेड रेट बढ़ने वाला है, कोई गवर्नमेंट का टैक्स कट होने वाला है या टैक्स बढ़ने वाला है, या कोई सेंटर के इलेक्शन होने वाले हैं, या किसी कंपनी के कोई रिजल्ट आने वाले हैं। तो ऐसी कंडीशन के अंदर उस पर्टिकुलर स्टॉक में या मार्केट के अंदर एक मूवमेंट आने के चांसेस रहते हैं, लेकिन हमें ये नहीं पता कि मूवमेंट कहाँ आएगी। देखिए रिजल्ट अगर अच्छे आए कंपनी के तो मूवमेंट ऊपर की तरफ आ सकती है, रिजल्ट खराब आए मूवमेंट नीचे की तरफ आ सकती है, न्यूट्रल रहे मार्केट न्यूट्रल भी रह सकती है। लेकिन आपको डिसाइड करना है कि कहाँ मूवमेंट आने के चांसेस कितने हैं। देखिए हमें यहाँ पर सिर्फ चाहिए मूवमेंट, भाई मार्केट कहीं भी जाए लेकिन मार्केट जाना चाहिए। अगर मोमेंटम यहाँ पर नहीं आ रहा है मार्केट के अंदर तो आप पैसा नहीं बना पाओगे इस पर्टिकुलर स्ट्रेटेजी से। तो सबसे बेस्ट तरीका यह है कि सबसे पहले आप इवेंट को देखें, कोई इवेंट है तब आप इस स्ट्रेटेजी को प्ले कर सकते हैं, या फिर इंडिकेटर या टेक्निकल एनालिसिस का यूज यूज़ कर सकते हैं। कोई बड़ा ब्रेकआउट हो रहा है, ब्रेकडाउन हो रहा है, वहाँ पर आप इस स्ट्रेटेजी का यूज़ कर सकते हैं। अदरवाइज आपको इस स्ट्रेटेजी को छेड़ने की ज़रूरत नहीं है, आप इस स्ट्रेटेजी को अप्लाई ना करें अगर कोई मूवमेंट आपको नहीं पता लग रहा है, कोई मूवमेंट नहीं आने वाला है। दूसरा, अगर आपने कोई ट्रेड ले लिया, मोमेंटम नहीं आया जो आप एक्सपेक्ट कर रहे थे, इसका धीरे धीरे टाइम डिके होना स्टार्ट होगा, तो आपको ये 46,000 तक होल्ड करने की जरूरत नहीं है। आप डिसाइड करिए आपको लॉस कितना चाहिए, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000। मान लीजिए आपने डिसाइड कर लिया जी मुझे मैक्सिमम 5,000 का अगर लॉस हो जाएगा इस स्ट्रेटेजी में तो मैं बाहर हो जाऊंगा, अगर मुझे 10,000 का profit हो जाएगा तो भी मैं बाहर हो जाऊंगा। तो ये risk and reward ratio manage हो गया। तो आप ये सारी चीज़ को मैनेज करके स्ट्रेटेजी को यूज़ करिए, बेवजह यूज़ करने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये जो कस्टमाइजेशन है, ये जो फाइन किया गया स्ट्रेटेजी को, ये कॉन्सेप्ट आपके ज़रूर काम आएगा। इस स्ट्रेटेजी को बनाने से पहले हमेशा पहले बैक टेस्टिंग करिए। सेंसिबुल के अंदर पेपर ट्रेडिंग का ऑप्शन अवेलेबल है, आप पेपर ट्रेडिंग करके देखिए कि रियलिटी में क्या रिजल्ट आता है। जब आप पेपर ट्रेडिंग करेंगे तो आपका कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, जब आपको पता है कि मेरी स्ट्रेटेजी रियलिटी में वर्क कर रही है या मुझे कैसे हैंडल करना है। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये स्ट्रेटेजी आपके ज़रूर काम आएगी और ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो अप्रिशिएट जरूर करिएगा। मैं जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।